Hello everyone, Asian games 2022 जो कि अभी 2023 में हुआ है, हाल ही में सक्सेसफुली कंप्लीट हो चुका है। और एशियन गेम्स के पूरी हिस्ट्री में ऐसा पहली बार हुआ है कि इंडिया ने 100 प्लस मेडल्स जीते हैं एशियन गेम्स में। तो काफ़ी ही प्राउड मोमेंट है हमारे लिए। आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Ravi Aditi classes में। और फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एशियन गेम्स से जुड़े हर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं। फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे सारे क्वेश्चन सेलेक्टेड और मोस्ट इंपॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहने वाला है। तो चलिए बिना देर करे हुए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। पूरे वीडियो के एंड तक बने रहिएगा, हम हर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पर कवर करेंगे जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, राइट। स्टार्ट करते हैं आपके पहले क्वेश्चन से। Which country has stood first in the medal table of nineteenth Asian Games? तो 19वें एशियाई खेल की पदक तालिका में कौन सा देश पहले स्थान पर रहा है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है फ्रेंड्स आपके एग्जाम्स के लिए। तो 19वें एशियाई खेल यानी कि देख लीजिए यहाँ पर इसका एडिशन क्या है, नाइनटीन एडिशन है ये। आपसे पूछ रहा है यहाँ पर कि फर्स्ट कौन आया है, तो यहाँ पे आ गया है चीन। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। देखिए बात करेंगे इन्होंने कितने मेडल्स यहाँ पर जीते हैं। देखिए ये मेडल टैली है जहाँ पर फर्स्ट रैंक आप देख सकते हैं चाइना है, जिसने 201 गोल्ड मेडल्स, 111 सिल्वर मेडल्स और 71 ब्रॉन्ज मेडल को जीता है। तो, तो टोटल यहाँ पर 383 मेडल्स के साथ चाइना आ गया है फर्स्ट रैंक पर। सेकंड की बात अगर आपसे करें तो जापान है, थर्ड में है कोरिया, फोर्थ है इंडिया, आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। फिफ्थ आ जाता है उज्बेकिस्तान। तो देखिए जापान ने यहाँ पर टोटल 188, जिसमें से 52 गोल्ड, 67 सिल्वर और 69 यहाँ पर ब्रॉन्ज इन्होंने हासिल किया। रिपब्लिक ऑफ कोरिया की बात करें तो 42 यहाँ पर गोल्ड है, 59 सिल्वर और 89 ब्रॉन्ज है। और फ्रेंड्स इंडिया काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए ये पॉइंट, 28 गोल्ड हमने लिया है, 38 सिल्वर और 41 ब्रॉन्ज। तो टोटल यहाँ पर कितने हो जाते हैं, 107 मेडल्स, राइट। और उज्बेकिस्तान की बात करें तो 22 यहाँ पर गोल्ड है, 18 सिल्वर है और 31 यहाँ पर ब्रॉन्ज है। तो यहाँ पर कुल मिलाकर इन्होंने 17 मेडल्स को हासिल किया है। और फ्रेंड्स अगर आपसे पूछा जाए कि सबसे ज़्यादा गोल्ड मेडल किसने लिया है, तो गोल्ड यहाँ पर लिया है सबसे ज़्यादा चाइना ने। इवन सिल्वर भी इन्होंने ही सबसे ज़्यादा लिया है। और अगर आपसे पूछा जाए कि यहाँ पर ब्रॉन्ज किसने सबसे ज़्यादा लिया है एशियन गेम्स में, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कोरिया। ठीक है, तो सारे पॉइंट्स को काफ़ी अच्छे से आपको यहाँ पर याद रख लेना है। तो आई होप आपको मैंने ये क्लियर कर दिया। चलिए बढ़ते हैं आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Where is the Asian game 2022 2023 organised? तो देखिए फ्रेंड्स जो ये 2022 का एशियन गेम्स था, इस ईयर इसको ऑर्गेनाइज किया गया था, ठीक है, इसलिए आप यहाँ पे कंफ्यूज बिल्कुल मत होइएगा। देखिए हिंदी में एशियन गेम्स 2022 का आयोजन कहाँ हुआ है? फ्रेंड्स एशियन गेम 2022 का आयोजन किया गया था हैंगजाओ चीन में। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए।
देखते हैं, बात करते हैं इसके बारे में। ये है हैंगजाओ, ठीक है, ये हमने मैप में आपके लिए यहाँ पर शो किया हुआ है। बात करेंगे पूरे डिटेल में एशियन गेम्स के। देखिए एडिशन है इसका नाइनटीन्थ। बात करी जाए इवेंट कब से कब तक हुआ, तो 23 सितंबर से लेकर के 8 अक्टूबर तक इसको ऑर्गेनाइज किया गया था। और वेयर वाज द इनॉग्रेशन, तो इसका इनॉग्रेशन हुआ है Olympic sports centre Hangzhou China में, ठीक है, तो उद्घाटन इसका यहाँ पर हुआ है। फ्रेंड्स इसके साथ साथ देख लीजिएगा मोटो की बात करें तो हार्ट टू हार्ट इसका यहाँ पर मोटो दिया गया था। ऑफिशियल थीम सॉन्ग था विथ यू एंड मी। यहाँ पर China has hosted the Asian Games 3 times, ठीक है, तो 3 बार एशियन गेम्स को चाइना द्वारा होस्ट किया गया है, मेजबानी इसकी की गई है। कब कब है तो देख लीजिए 1990 में, 2010 में और 2023 में, तो टोटल 3 टाइम्स चाइना ने इसे यहाँ पर होस्ट किया है। और इंडिया से कितने एथलीट्स पार्टिसिपेट किए थे अगर आपसे पूछा जाए फ्रेंड्स, तो ये हो जाएगा 655। तो सारा पॉइंट्स मैंने आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ पर इंक्लूड कर दिया है। चलिए आपका नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर रहेगा, What was the official mascot of 19th Asian Games? 19वें एशियाई खेलों का आधिकारिक शुभंकर क्या था? फ्रेंड्स यहाँ पे इसका मैस्कॉट दिया गया था चैन चैन, कॉन्ग कॉन्ग और लियान लियान। तो राइट आंसर हो जाएगा option number D, all of the above. तो बात करेंगे इसके बारे में यहाँ पर डिटेल में। देखिए 19th Asian Games features 3 robot mascots memories of Jiangnan, ठीक है, तो 19वें एशियाई खेलों में 3 रोबोट शुभंकर मेमोरीज ऑफ जियांगन शामिल थे। Kong Kong represents the archaeological heritage of Liangzhu city, while Lian Lian symbolizes the West Lake and the third robot Chen Chen represents the Beijing Hangzhou Grand Canal. ठीक है, तो देखिए इसको हिंदी में भी डिस्कस करेंगे। 3 रोबोटों में कॉन्ग कॉन्ग लियांगू शहर के पुरातात्विक धरोहर को दर्शाता है, जबकि लियान लियान पश्चिम झील का प्रतीक है। और तीसरे रोबोट की अगर बात करें तो चेन चोन जो है ये बीजिंग हैंगजो ग्रैंड कैनाल को दर्शाता है, राइट। तो ये हो गया यहाँ पर फ्रेंड्स इसका एक्सप्लेनेशन। अब बढ़ते हैं आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। What position has India held in the medal table of 19th Asian Games? तो भारत 19वें एशियाई खेलों की पदक तालिका में किस स्थान पर रहा है? तो फ्रेंड्स बात करें इंडिया की, हमने ऑलरेडी इसको डिस्कस किया, इंडिया यहाँ पर रहा है 4th रैंक पे, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर से एक बार डिस्कस करेंगे मेडल टैली को, देख लीजिए ये रहा इंडिया 4th पोजीशन पे, कितने हैं देख लीजिए 28 गोल्ड, 38 सिल्वर और 41 ब्रॉन्ज। तो टोटल 107 मेडल्स के साथ इंडिया आ गया है 4th रैंक पे। फ्रेंड्स बढ़ते हैं आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर देखिए, who was the flag bearer of Indian contingent during the opening ceremony of Asian Games 2022-23? तो देखिए आपसे बात करें, पूछा जा रहा है यहाँ पर ओपनिंग सेरेमनी में, ठीक है, एशियाई खेल 2022 से 23 के उद्घाटन समारोह में भारतीय दल के ध्वजावाहक कौन थे? तो फ्रेंड्स इंडिया कॉन्टिजेंट के एशियन गेम्स में फ्लैग बियरर रहे हैं हरमनप्रीत सिंह और साथ में लवलीना बोरगोहेन। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, बोथ 1 एंड 2।
तो फ्रेंड्स ये रही इनकी पिक्चर फ्लैग बियरर की। देखिए, the nineteenth Asian Games concluded on eighth October 2023 with India's flag bearer P R Sreejesh. तो देखिए ओपनिंग सेरेमनी में बात करें तो कौन थे? हरमनप्रीत सिंह और लवलीना बोरगोहेन। और यहाँ पे आपको बताया जा रहा है कि 19वें एशियाई खेलों के समापन के समय पर जो 8 अक्टूबर 2023 को हुआ है, यहाँ पर भारत के ध्वजावाहक रहे हैं पी आर श्रीजेश। तो फ्रेंड्स दोनों पॉइंट्स को आपको काफ़ी अच्छे से यहाँ पर याद रखना है। बढ़ते हैं आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Who won India's first gold medal in Asian Games 2022-23? तो एशियन गेम्स 2022-23 में भारत का पहला स्वर्ण पदक किसने जीता है? तो यहाँ पे सबसे पहला स्वर्ण पदक भारत का जीता है मेन शूटिंग टीम ने, ठीक है, पुरुष शूटिंग टीम ने जीता था यहाँ पर पहला गोल्ड मेडल। देखिए कंपटीशन था shooting men's 10 metre air rifle. Team में कौन कौन थे? देखिए दिव्यांश सिंह पनवर, रुद्रांश पाटिल और ऐश्वर्या प्रताप सिंह। तो इन तीनों ने मिलकर जीता था हमारा first gold medal at Asian Games 2022। बढ़ते हैं फ्रेंड्स आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which country won the most gold medals in nineteenth Asian Games? तो 19वें एशियाई खेलों में सर्वाधिक स्वर्ण पदक किसने जीता है? तो सर्वाधिक स्वर्ण पदक जीता है फ्रेंड्स यहाँ पे चाइना में। तो मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि चाइना ने सबसे ज़्यादा यहाँ पर गोल्ड भी जीता है और सिल्वर भी जीता है। तो ये रहा, फिर से आप देख लीजिए मेडल टैली को, आप देख सकते हैं सबसे ज़्यादा जो गोल्ड और सिल्वर है ये जीता गया है चाइना के द्वारा। और अगर आपसे फ्रेंड्स पूछा जाए ब्रॉन्ज, तो ये जीता गया है कोरिया के द्वारा। फ्रेंड्स आपका अगला क्वेश्चन है, where will the twentieth Asian Games 2026 be held? तो 20वें एशियन गेम्स 2026 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो फ्रेंड्स इसका आयोजन किया जाएगा आइची नागोया जापान में। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। तो देख लीजिए फ्रेंड्स डिटेल में यहाँ पर समझते हैं इसके बारे में। देखिए फर्स्ट जो एडिशन था इसका, फर्स्ट एशियन गेम जो 1951 में हुआ था, इसको इंडिया में हेल्ड किया गया था। एटीन्थ को हेल्ड किया गया था 2018 में जकार्ता और पालेमबैंग में, जो कि इंडोनेशिया में है। नाइनटीन्थ यानी कि जो अभी हमने देखा है 2022-23 वाला, ये हैंगजाउ चाइना में ऑर्गेनाइज किया गया। और साथ में बात करें नेक्स्ट जो ट्वेंटीथ एडिशन होगा इसका 2026 में, इसको आइची नागोया जापान में हेल्ड किया जाएगा। तो फ्रेंड्स इन चारों को आपको काफ़ी अच्छे से यहाँ पर याद रख लेना है, ठीक है। तो देखिए friends, the eighteenth Asian Games 2018 were held in Jakarta and Palembang city of Indonesia. तो 18वें एशियन गेम्स 2018 इंडोनेशिया के जकार्ता और पालेमबांग शहर में आयोजित हुआ था। India won 70 medals, 16 gold, 23 silver and 31 bronze in the 18th Asian Games. तो भारत ने 18वें एशियाई खेल में 70 पदक जीते थे, जिसमें से इन्होंने 16 स्वर्ण, 23 रजत और 31 कांस्य जीते थे। तो फ्रेंड्स हमने यहाँ पे डिस्कस किया 18वें एशियन गेम्स को, ठीक है। देखिए इसके भी टेबल को हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। पहले रैंक में कौन था? पहले रैंक में था चाइना, जिसने यहाँ पर टोटल 289 मेडल्स को जीता था।
सेकंड में आया था जापान और थर्ड में था साउथ कोरिया। अगर आपसे इंडिया का रैंक पूछा जाए 2018 एशियन गेम्स में तो इंडिया का रैंक यहाँ पर रहा था एट्थ और इस ईयर क्या है इंडिया का रैंक? फोर्थ। ठीक है, तो दोनों को यहाँ पर आप साथ में अच्छे से याद रखें। और जैसे हमने ऑलरेडी डिस्कस किया, 16 गोल्ड, 23 सिल्वर और 31 ब्रॉन्ज के साथ टोटल इंडिया ने यहाँ पर 70 मेडल्स को जीता था। बढ़ते हैं फ्रेंड्स आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखिएगा, when did the Asian Games start? तो एशियन गेम्स की शुरुआत कब हुई थी? तो फ्रेंड्स एशियन गेम्स की शुरुआत जो है ना फ्रेंड्स, ये हुई थी 1951 में। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और इसका आयोजन कहाँ पे हुआ था? इसको ऑर्गेनाइज किया गया था हमारे इंडिया में। ओके, तो देखिए, where were the first Asian Games held? तो फ्रेंड्स 1951 में पहला एशियन गेम्स को न्यू दिल्ली इंडिया में ऑर्गेनाइज किया गया था। बढ़ते हैं आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। How many times have Asian Games been organised in India so far? तो भारत में अब तक कितनी बार एशियाई खेलों का आयोजन हुआ है? तो फ्रेंड्स भारत में टोटल दो बार इसका आयोजन किया गया है। कब कब उसके बारे में यहाँ पर डिटेल में समझेंगे। देखिए, India has hosted the Asian Games twice so far. ठीक है, तो दो बार एशियन गेम्स की मेजबानी भारत द्वारा करी गई है। पहली बार करी गई थी 1951 में। उद्घाटनकर्ता कौन थे इसके, यानी कि इनॉग्रेट किसने किया था इसको? उस टाइम के प्रेसिडेंट रहे थे राजेंद्र प्रसाद और इन्होंने इसे उस टाइम इनॉग्रेट किया था। ओके, तो फ्रेंड्स बात करेंगे यहाँ पे दूसरे बार। तो दूसरी बार इसको 1982 में इंडिया में ऑर्गेनाइज किया गया और उस टाइम इसे इनॉग्रेट किया गया था प्रेसिडेंट जेल सिंह के द्वारा। ओके, चलिए तो फ्रेंड्स आगे जाने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगी कि हमारी जो पेड पीडीएफ की वेबसाइट है ये लॉन्च हो गई है। इसका नाम है W W W dot Ravi books P D F dot com. तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको रवि सर की ऑल सब्जेक्ट जी के और करंट अफेयर्स की PDF both in English medium और हिंदी मीडियम मिल जाएगी। तो आप इस वेबसाइट से जा करके इसे बाय कर सकते हैं। यहाँ पर फ्रेंड्स आपको लास्ट नाइन मंथ्स के करंट अफेयर्स, पॉलिटी के पीडीएफ्स और साथ में लास्ट सेवन मंथ्स का जो करंट अफेयर्स का पीडीएफ है ये भी प्रोवाइड किया गया है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए, काफ़ी अच्छा कंटेंट इसमें दिया गया है। तो ज़रूर जाके इस वेबसाइट को विजिट करें, राइट। तो चलिए वापस आते हैं हमारे टॉपिक के ऊपर। In which sport has India participated for first time in Asian Games 2022-23? Asian Games 2022-23 में भारत ने किस खेल में पहली बार भाग लिया है? तो फ्रेंड्स यहाँ पर भारत ने किस खेल में पहली बार भाग लिया है ये आपको बताना है। तो राइट आंसर हो जाएगा क्रिकेट। ठीक है, तो क्रिकेट में पहली बार भारत ने यहाँ पर भाग लिया है। समझते हैं इसके बारे में डिटेल में। Cricket was included for the first time in 2010 Asian Games in Guangzhou China. तो चीन के गुआंगज़ू शहर में 2010 एशियन गेम्स में क्रिकेट को पहली बार शामिल किया गया था। बट अभी जो 2022-23 वाला एशियन गेम्स हुआ है इसमें भारत ने पहली बार पार्टिसिपेट किया है। ठीक है, तो कंफ्यूज बिल्कुल मत होइएगा इस पॉइंट पर।
फ्रेंड्स, आपका अगला क्वेश्चन यहाँ पे रहेगा, which medal has Indian women's cricket team won in the Asian Games 2023। तो भारतीय महिला क्रिकेट टीम ने एशियाई खेल 2022-23 में कौन सा पदक जीता है? फ्रेंड्स, यहाँ पे भारत के महिला क्रिकेट टीम ने जीता है गोल्ड मेडल। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। और देखिए इसके बारे में पूरे डिटेल को समझेंगे तो India won the gold medal by defeating Sri Lanka by 19 run. ठीक है, तो भारत ने श्रीलंका टीम को 19 रन से हराकर स्वर्ण पदक को जीता है। और बात करें which medal did Indians men cricket team win, तो यहाँ पर अगेन गोल्ड मेडल जीता गया था भारत की पुरुष क्रिकेट टीम के द्वारा भी। तो अगर क्रिकेट की बात करें तो मेन और वुमेन टीम दोनों ने ही यहाँ पर गोल्ड मेडल हासिल किया है। India got the gold medal due to better seeding after the match was cancelled due to rain. तो बारिश से रद्द हुए मैच के बाद बेहतर वरीयता के कारण भारत को स्वर्ण पदक यहाँ पर दिया गया। तो फ्रेंड्स, बढ़ते हैं आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which company has been named as the official sponsor of Indian contingent for 19th Asian Games? तो 19वें एशियाई खेलों के लिए भारतीय दल के ऑफिशियल स्पॉन्सर के रूप में किस कंपनी को नामित किया गया था? तो फ्रेंड्स, यहाँ पे ऑफिशियल स्पॉन्सर था इंडियन कॉन्टिजेंट का 19th Asian games में अमूल। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन को। In which sport has Indian India won the most medals in Asian Games 2022 to be held in 2023? तो Asian Games 2022 में भारत ने सबसे ज़्यादा पदक किस खेल में जीता है? तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा पदक फ्रेंड्स जीता है एथलेटिक्स में भारत द्वारा। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देख लेते हैं कितने यहाँ पर मेडल्स जीते गए हैं। तो India has won a total of 29 medals in athletics. कितने देख लीजिए, 6 गोल्ड, 14 सिल्वर और 9 ब्रॉन्ज। तो भारत ने एथलेटिक्स में कुल 29 पदक जीते हैं, जिसमें से 6 स्वर्ण हैं, 14 रजत हैं और 9 कांस्य हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स आपका यहाँ पर, in which sport has India won the most gold medal in Asian Games 2022? तो Asian Games 2022 ने भारत ने सबसे ज़्यादा स्वर्ण पदक कहाँ पर जीता है? ठीक है, तो यहाँ पर गोल्ड मेडल्स की बात करी जा रही है, तो गोल्ड मेडल जीता गया है भारत द्वारा निशानेबाजी में, यानी कि शूटिंग में। तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। टोटल यहाँ पर सबसे ज़्यादा मेडल्स अगर आपसे पूछा जाए तो ये जीता गया है एथलेटिक्स में। अगर आपसे पूछा जाए कि मोस्ट गोल्ड मेडल्स किस में जीता गया है तो ये जीता गया है शूटिंग में। ठीक है, तो दोनों ही पॉइंट्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स आपके आने वाले एग्जाम के लिए। यहाँ पर देख लीजिए, in shooting India has won the total 22 medals including 7 gold medals. तो निशानेबाजी में भारत ने 7 स्वर्ण पदक के साथ कुल 22 पदक को जीता है।
आपका अगला क्वेश्चन है, who has become the player to win gold medal twice in a row in the javelin throw competition in the Asian Games 2022-23। तो Asian Games 2022 में भाला फेंक प्रतियोगिता में लगातार दो बार स्वर्ण पदक जीतने वाले खिलाड़ी कौन बने हैं? तो फ्रेंड्स ये बन गए हैं हमारे नीरज चोपड़ा। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो इन्होंने हाल ही में वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप में भी जीता था गोल्ड, ठीक है। तो वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप में भी इन्होंने, जो कि बुडापेस्ट में हुआ था, यहाँ पर भी इन्होंने इसको गोल्ड जीता था और अगेन Asian Games में इन्होंने अगेन यहाँ पर गोल्ड जीता है। तो देखिए नीरज चोपड़ा ने कितना थ्रो किया, 88.88 मीटर्स थ्रो किया है। फ्रेंड्स बढ़ते हैं आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। In which sport has India won the gold medal after 41 years in the Asian Games 2022? तो Asian Games 2022 में भारत ने किस खेल में 41 साल बाद स्वर्ण पदक जीता है? तो राइट आंसर फ्रेंड्स इसका हो जाएगा हॉर्स राइडिंग। देखिए horse riding team that won gold medal, Sudipti Hajela, Divya Kirti Singh, Anush Agarwal and Hriday Chheda. तो फ्रेंड्स ये है टीम जिसने जीता है gold medal in horse riding. बढ़ते हैं आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which player has created a world record and won the gold medal in the women's 50 metre three position rifle individual event in the 19th Asian Games? तो 19वें एशियाई खेलों में महिलाओं की 50 मीटर थ्रो पोजीशन राइफल व्यक्तिगत स्पर्धा में किस खिलाड़ी ने विश्व रिकॉर्ड बनाकर स्वर्ण पदक जीता है? तो फ्रेंड्स ये बनाने वाली महिला बन जाती हैं, राइट आंसर हो जाएगा इसका Sift Kaur Samra. Option number A इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। समझेंगे इनके बारे में डिटेल में। देखिए Sift Kaur Samra scored 469.6 which is 2.6 more than previous record. तो ये 2.6 ज़्यादा है पुराने रिकॉर्ड से। Sift Kaur Samra is the first athlete to win gold for India in singles event at Asian Games 2023। ठीक है, तो सिफ्त कौर समरा एशियाई खेल 2023 में एकल प्रतिस्पर्धा में भारत को स्वर्ण दिलाने वाली पहली एथलीट हैं, राइट। तो फ्रेंड्स आपका अगला क्वेश्चन यहाँ पे रहने वाला है, China has banned the entry of three players from which Indian state in the 19th Asian Games 2022-23। Double tick करिएगा, 19वें Asian Games 2022-23 में किस भारतीय राज्य के तीन खिलाड़ियों पर चीन ने एंट्री पर रोक लगा दी थी? तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश। तो अरुणाचल प्रदेश के तीन खिलाड़ियों पर चीन ने एंट्री लगाई थी, राइट। तो फ्रेंड्स बात करेंगे कौन कौन ये तीन खिलाड़ी हैं। देखिए three Indian wushu players Neman Wangsu, Onilu Tega and Mepung Langu were denied entry into Asian Games by China. ठीक है, तो ये तीनों खिलाड़ी हैं जिन्हें चीन ने एशियाई खेलों में एंट्री देने से वंचित कर दिया था। बढ़ते हैं फ्रेंड्स आपके अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर who has become the first female athlete to win a gold medal in the javelin throw competition at Asian Games 2022-23। तो Asian Games 2022-23 में भाला फेंक प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली महिला एथलीट कौन बनी है? तो फ्रेंड्स मेन जैवलिन थ्रो में तो नीरज चोपड़ा ने जीता है। अगर आपसे पूछा जाए यहाँ पर फीमेल यानी कि वुमेन की बात अगर की जाए तो यहाँ पर जीता गया है ये गोल्ड मेडल अनु रानी के द्वारा। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है आपके आने वाले एग्जाम के लिए, इसको आप डबल टिक कर लीजिएगा। फ्रेंड्स आपका अगला क्वेश्चन है, after how many years the Asian Games organised? एशियाई खेलों का आयोजन कितने वर्ष के बाद किया जाता है? तो फ्रेंड्स हर चार साल में इसका आयोजन किया जाता है। तो 2018 में हुआ था ये, फिर 2022 में होना था, but due to some reasons इसको 2023 में ही कंडक्ट करवाया गया है। ठीक है, इसका 2022 वाला 2023 में बस ऑर्गेनाइज किया गया है। और नेक्स्ट कब होने वाला है? 2026 में, लाइक इसके बाद, ठीक है, फोर इयर्स के बाद 2026 में इसको ऑर्गेनाइज किया जाने वाला है। तो I hope आपको अब ये क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा आपका, Asian Games is organised by which organisation? तो एशियाई खेलों का आयोजन किस संस्था द्वारा किया जाता है? तो फ्रेंड्स इसका आयोजन किया जाता है ओलंपिक काउंसिल ऑफ एशिया, यानी कि एशियाई ओलंपिक परिषद द्वारा एशियन गेम्स को ऑर्गेनाइज किया जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये आपके एग्जाम्स के लिए। ठीक है, बात करेंगे ओलंपिक काउंसिल ऑफ एशिया के बारे में, तो इसको स्टैब्लिश किया गया है 16 नवंबर 1982 न्यू दिल्ली में। हेडक्वार्टर कहाँ पे है इसका? ये है कुवैत सिटी, कुवैत में। ओके, इसके साथ फ्रेंड्स देख लीजिए मेंबरशिप इसमें 45 नेशनल ओलंपिक कमिटीज़ हैं। साथ में प्रेसिडेंट कौन है? तो ये है Sheikh Talal Fahad Al Sabah. Right friends, आपका अगला क्वेश्चन रहेगा यहाँ पर, what is the logo of Asian Games? तो एशियन गेम्स का प्रतीक चिन्ह क्या है? Friends logo of Asian Games यहाँ पर रहा है ब्राइट फुल राइजिंग सन। तो आप पिक्चर देख सकते हैं यहाँ पर, ये नहीं है, इंटरलॉकिंग रिंग्स नहीं है, ब्राइट फुल राइजिंग स्टार नहीं है, ब्राइट फुल राइजिंग मून भी नहीं है। इसका राइट आंसर हो जाएगा bright full rising sun. Friends आपका अगला क्वेश्चन है, who is called the father of Asian Games? Very very important question. Asian Games का जनक किसे कहा जाता है? Friends father of Asian Games कहा जाता है गुरुदत्त सोंधी को। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी। देखिए इनके बारे में, the Asian Games were introduced in India by Guru Dutt Sondhi. तो गुरुदत्त सोंधी द्वारा भारत में एशियन गेम्स को शुरुआत किया गया था। और who is known for naming the Asian Games? तो एशियन गेम्स के नामकरण के लिए किसे जाना जाता है? तो फ्रेंड्स जवाहरलाल नेहरू को जाना जाता है एशियन गेम्स के नेमिंग के लिए, और ये हमारे फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर हैं। ठीक है, तो फ्रेंड्स ये हो गए सारे important MCQ related to this topic. हमने मोस्ट इंपॉर्टेंट सारे क्वेश्चंस विद एक्सप्लेनेशन आपको यहाँ पर समझा दिया है। अब आता है देख लीजिए हम पूरे मेडल टैली को जो इंडिया ने जीता है उसको यहाँ पर डिटेल में डिस्कस करेंगे। ठीक है, आने वाले एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो इंडिया ने देख लीजिए कितने जीते हैं मेडल्स। शूटिंग की अगर बात करें तो शूटिंग में टोटल 22 मेडल्स जीता है इंडिया ने, जिसमें से 7 गोल्ड है, 9 सिल्वर है और 6 ब्रॉन्ज है। Out of 7 gold medals, 2 gold medals in individual event and 5 gold medals in team event.
सात स्वर्ण पदक हैं, उसमें से दो स्वर्ण पदक व्यक्तिगत स्पर्धा में और पांच स्वर्ण पदक को टीम स्पर्धा में जीता गया है। तो शूटिंग में विनर्स कौन कौन है? देखिए सिफ्त कौर समरा, इनके बारे में हमने ऑलरेडी डिस्कस किया। 50 मीटर थ्री पोजीशन राइफल इन्होंने जीता। नेक्स्ट है पलक गुलिया, जिन्होंने 10 मीटर थ्री पोजीशन राइफल में मेडल हासिल किया। नेक्स्ट है देख लीजिए ईशा सिंह तोमर और Aishwarya Pratap Singh have won four medals each in different team events. Isha Singh Tomar ने वन गोल्ड और थ्री सिल्वर जीता है फ्रेंड्स, और ऐश्वर्या प्रताप सिंह ने टू गोल्ड, वन सिल्वर और वन ब्रॉन्ज जीता है। बढ़ते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट यहाँ पर गेम की तरफ जो है एथलेटिक्स। तो एथलेटिक्स में इंडिया द्वारा 29 टोटल मेडल्स जीते गए हैं, जिसमें से सिक्स गोल्ड है, फोर्टीन सिल्वर है और नाइन ब्रॉन्ज है। तो देखिए बात करेंगे यहाँ पर प्लेयर्स की। अविनाश मुकुंद सबले, ये इनकी पिक्चर आप देख रहे हैं, इन्होंने 3000 मीटर स्टीपल चेज में गोल्ड मेडल जीता है। 5000 मीटर में इन्होंने सिल्वर मेडल को जीता है। इसके साथ फ्रेंड्स देख लीजिए तजिंदर पाल सिंह तूर, इन्होंने शॉर्ट पुट में गोल्ड मेडल जीता है। इसके साथ है नीरज चोपड़ा, इन्होंने जावलिन थ्रो में गोल्ड मेडल हासिल किया है, हमने ऑलरेडी इसको डिस्कस किया। साथ में आती हैं अनु रानी, जिन्होंने वुमेन जावलिन थ्रो में गोल्ड मेडल हासिल किया है। ये दोनों काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके आने वाले एग्जाम के लिए। साथ में फ्रेंड्स है पारुल चौधरी, इन्होंने 5000 मीटर रेस में गोल्ड हासिल किया। अब बढ़ते हैं यहाँ पे आर्चरी की तरफ, जहाँ पर आर्चरी में इंडिया द्वारा नाइन मेडल्स जीते गए, जिनमें से फाइव गोल्ड थे, टू सिल्वर थे और टू ब्रॉन्ज थे। तो ओजस प्रवीण दियोतले इंडिविजुअल में इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। ज्योति सुरेखा वेनाम ने इंडिविजुअल में अगेन इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है, ठीक है। और साथ में बात करें ओजस प्रवीण और ज्योति सुरेखा वेनाम, मिक्स्ड टीम में भी इनकी थी और यहाँ पर इन्होंने इसमें गोल्ड मेडल हासिल किया था। तो I hope आपको ये क्लियर है। नेक्स्ट है अदिति स्वामी, ज्योति सुरेखा वेनाम और परमीत कौर, इन्होंने वुमेन्स टीम में अगेन गोल्ड मेडल हासिल किया। नेक्स्ट है प्रथमेश समाधन, अभिषेक वर्मा और ओजस प्रवीण, इन्होंने मेंस टीम में गोल्ड मेडल हासिल किया है। तो फ्रेंड्स ये हो गए सारे इंपॉर्टेंट यहाँ पर पॉइंट्स। नेक्स्ट गेम की बात करें तो यह है स्क्वैश। यहाँ पर पांच मेडल जीता गया इंडिया के द्वारा, जिसमें से दो गोल्ड है, एक सिल्वर है और दो ब्रॉन्ज है। दीपिका पल्लिकल और हरिंदर पाल संधू ने स्क्वैश मिक्स्ड टीम में गोल्ड मेडल हासिल किया। बढ़ते हैं यहाँ पर नेक्स्ट बैडमिंटन की तरफ। तो बैडमिंटन में तीन मेडल्स जीते गए, जिसमें से एक गोल्ड था, एक सिल्वर था और एक ब्रॉन्ज था। यहाँ पर सात्विक साईराज रंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी ने मेन डबल इवेंट में गोल्ड मेडल हासिल किया। और फ्रेंड्स नेक्स्ट आ जाता है टेनिस। टेनिस की बात करेंगे हम यहाँ पर। तो टेनिस में दो मेडल्स जीते गए हैं, एक गोल्ड और एक सिल्वर। तो रोहन बोपान्ना और ऋतुजा भोसले ने मिक्स्ड डबल्स में गोल्ड मेडल को हासिल किया। नेक्स्ट है फ्रेंड्स यहाँ पे कबड्डी के दो मेडल्स यहाँ पर जीते गए इंडिया द्वारा, दोनों गोल्ड थे। तो वुमेन्स टीम ने एक गोल्ड मेडल जीता है और मेंस टीम ने एक गोल्ड मेडल को यहाँ पर हासिल किया है, राइट। नेक्स्ट है फ्रेंड्स हॉकी। हॉकी में मेंस हॉकी टीम ने गोल्ड मेडल हासिल किया और वुमेन्स हॉकी टीम ने ब्रॉन्ज मेडल हासिल किया है।
और फ्रेंड्स यहाँ पे लास्ट यहाँ पर स्पोर्ट की बात करें तो ये है रेसलिंग। रेसलिंग में छः मेडल्स जीते गए हैं इंडिया द्वारा, जिसमें से एक सिल्वर है और पांच ब्रॉन्ज है। तो दीपक पुनिया ने 86 कैटेगरी 86 केजी कैटेगरी में सिल्वर मेडल हासिल किया है। तो फ्रेंड्स आपको ये काफ़ी अच्छे से याद रखना है, क्योंकि अगर आपको एग्जाम में टफ क्वेश्चंस दिया जाए तो ऐसा दिया जाता है कि दीपक पुनिया ने एशियन गेम्स में सिल्वर मेडल जीता है, आपको बताना है उन्होंने कितने किस केजी कैटेगरी में इन्होंने ये जीता है। तो आप, आपको यहाँ पर ऑप्शंस दिया जाएगा, तो उसका जो राइट आंसर है ये हो जाएगा 86 केजी कैटेगरी, ठीक है। तो ऐसे भी क्वेश्चंस एग्जाम में देखे गए हैं, तो इसको इसलिए आपको यहाँ पर साथ में याद रखना है। फ्रेंड्स ये हो गए आपके सारे important questions related to Asian games. मैंने आपको हर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, हर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट उस क्वेश्चन से जुड़े हुए आपको कवर करा दिया है, जो आपके आने वाले एग्जाम्स में पूछे जा सकते हैं। अब आता है आपका छोटा सा टेस्ट, जिसका आंसर आपको हमें कमेंट करके देना है। तो आपका पहला क्वेश्चन यहाँ पे रहेगा, which country has stood first in the medal table of nineteen Asian games. तो उन्नीसवें एशियाई खेल की पदक तालिका में कौन सा देश पहले स्थान पर रहा है, ये आपको बताना है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी ईजी भी है, ठीक है। इसके साथ नेक्स्ट आपका रहेगा question, what position has India held in medal table of nineteen Asian games. तो भारत उन्नीसवें एशियाई खेल की पदक तालिका में किस स्थान पर रहा है, ये भी आपको यहाँ पर बताना है। तो दोनों क्वेश्चंस का आप आंसर जो है कमेंट करके हमें दें। तो फ्रेंड्स ये हो गए आपके सारे क्वेश्चंस। और साथ में आपको मैं बताना चाहूँगी कि हमारे जो पेड पीडीएफ की वेबसाइट है, जैसे मैंने आपको ऑलरेडी बताया W W W dot Ravi books P D F dot com, यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छा कंटेंट प्रोवाइड किया गया है, both in English medium and Hindi medium. GK और करंट अफेयर्स का सारा यहाँ पर इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आपको यहाँ पर मिल जाएगा, तो ज़रूर विजिट करें और बाय करें नोट्स को। तो फ्रेंड्स ये है हमारा आज का लास्ट स्लाइड। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। और जैसे मैंने आपको बताया कि ऐसा पहली बार हुआ है कि इंडिया ने सौ मेडल्स पार किए हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स एशियन गेम्स के हिस्ट्री में ऐसा पहली बार हुआ कि हंड्रेड प्लस मेडल्स को जीता गया है इंडिया के द्वारा, तो काफ़ी ही प्राउड मोमेंट है हम सबके लिए। तो ज़रूर यहाँ पर आप इस मोमेंट को सेलिब्रेट करने के लिए जय हिंद कमेंट करें। और फ्रेंड्स वीडियो कैसी लगी ये भी हमें आप कमेंट करके बताएं। तो मिलते हैं एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ अगले वीडियो में। Until then thank you, have a nice day.